डिग्री। क्वेश्चन नंबर एट में कह रहा है कि लेंथ ऑफ आर्क, ये आर्क ए बी जो है वो बराबर है two times of arc B C, यानी ये जो आर्क ए बी दिख रहा है, ये वाले आर्क ए बी जो दिख रहा है वो बराबर है two times of arc this arc B C. And angle A O B जो दिख रहा है, एंगल ए ओ बी यानी this angle is talking about, sorry angle A O B this is one hundred eight degree. Okay, clearly we can see यहाँ पर अगर, क्योंकि यहाँ पर सिंस आर्क ए बी बराबर two times of arc B C, यहाँ पर ये वाले आर्क टू टाइम्स है इस आर्क के, तो यहाँ पर इसी तरह एंगल भी आपस में इसी तरह इक्वल होंगे। जैसे कि, जैसे कि क्या होता था, आर्क इक्वल होता था तो सेंटर पर जो एंगल बनता था वो भी इक्वल होता था। उसी तरह यहाँ पर आर्क ए बी बराबर टू टाइम्स हो रहा है आर्क बी सी का, तो एंगल भी उसी तरह होगा, यानी एंगल ए ओ बी बराबर होगा two times of angle B C, equal arc subtend equal angle at the centre. ठीक है, तो एक सौ अस्सी डिग्री बराबर two times of angle B O C, यानी एंगल बी ओ सी बराबर फिफ्टी फोर डिग्री निकल गया। ध्यान रहे यहाँ पर हमको बी ओ सी नहीं, यहाँ पर हमको एंगल सी ए बी और A D B, C A B, C A B यानी ये वाले एंगल की बात हो रही, सी सॉरी सी ए बी ये एंगल, और A D B, A D यहाँ पर डी है, ध्यान रहे ए डी बी यानी ए डी बी यानी ये वाले एंगल की बात हो रही है। ठीक है, क्लियर है। खैर अभी यहाँ पर एंगल बी ओ सी का वैल्यू निकला फिफ्टी फोर डिग्री। ध्यान यहाँ पर ये देने का है कि आपको एंगल बी ए सी अगर फाइंड करना है, बी ए सी, तो देखा जाए तो ये जो आर्क दिख रहा है, ये जो आर्क है, इस आर्क के द्वारा जो एंगल यहाँ पर बन रहा है सर्कल के इस पार्ट पर, that is angle B A C, और सेंटर पर ये वाले एंगल बन रहा है यानी एंगल बी ओ सी। ठीक है, क्लियर तरीके से पता चल रहा है। और यहाँ पर एंगल बी ओ सी जो फाइंड हुआ that is called fifty four degree. तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर अगर फिफ्टी फोर हो रहा है तो यहाँ पर इसका जस्ट आधा होगा यानी ट्वेंटी सेवन डिग्री, यानी यही आर्क जो यहाँ पर एंगल जो सबटेंड करेगा इसका आधा करेगा। ठीक है, ये भी चीज़ क्लियर है, देख लीजिए यहाँ पर फिफ्टी फोर हो रहा है तो यहाँ पर ट्वेंटी सेवन होगा, यानी एंगल सी ए बी का वैल्यू कितना है ट्वेंटी सेवन, ये भी चीज़ क्लियर हो गया। अब एंगल ए डी बी यानी ये वाले एंगल की बात हो रही है, एंगल ए डी बी, तो ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि अगर आपको यहाँ पर A D B C, A D B C क्या एक क्वाड्रिलेटरल है, इसके जो वर्टाइसेस से टच कर रहे हैं यानी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, तो यहाँ पर ये वाली जो एंगल दिख रहा है ये ट्वेंटी सेवन डिग्री है। उसके बाद अगर हम नोटिस करें, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर ये जो आर्क ए बी है, यहाँ पर जो एंगल बना रहा है that is angle A O B, और यही आर्क यहाँ पर जो एंगल बना रहा है that is called angle A C B. तो यहाँ पर अगर एक सौ आठ बना रहा है तो जाहिर सी बात इसका आधा यानी यहाँ पर जो एंगल बनाएगा फिफ्टी फोर डिग्री बनाएगा। अब ध्यान दीजिएगा ए डी बी सी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, अगर ये फिफ्टी फोर है तो ये एंगल कितना होगा, इसके जस्ट अपोजिट एंगल का सम कितना होता है वन एटी डिग्री। तो एक सौ अस्सी में जब चौवन घटा दीजिएगा आप तो ये एंगल आ जाएगा, एंगल ए डी बी जो होगा वो आएगा वन ट्वेंटी सिक्स डिग्री। ये चीज़ क्लियर हो गया।
हाँ स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर नाइन आप खुद से बना लेना। क्वेश्चन नंबर टेन में क्या है, in the given figure B D is a side of regular hexagon, D C is a side of regular pentagon and A D is a diameter. तो यहाँ पर जो भी गिवन है हमने लिख दिया, टू फाइंड क्या करना है वो लिख दिया। यहाँ पर एंगल बी ओ डी बराबर क्या होगा, यहाँ पर देखा जाए तो बी डी किसका पार्ट है, हेक्सागोन का, रेगुलर हेक्सागोन का पार्ट है, इसलिए बी डी बराबर क्या होगा, 360 डिवाइडेड बाई 6, यानी angle B D sorry angle subtend के जाएगा एंगल बी ओ डी बराबर क्या होगा, 360 डिवाइडेड बाई 6 यानी 60 डिग्री। और एंगल डी ओ सी यानी डी सी के द्वारा जो एंगल सबटेंड किया जाएगा, क्योंकि डी सी साइड है, है रेगुलर पेंटागोन का, तो एंगल डी सी के द्वारा जो एंगल सबटेंड किया जाएगा एंगल डी ओ सी बराबर 360 डिवाइडेड बाई 5, यानी आगे क्वेश्चन है that is called angle A D C, ठीक है। तो यहाँ पर हमने एक चीज़ ऑब्जर्वेशन किया कि ये जो एंगल डी ओ सी है, ये जो एंगल डी ओ सी है वो कहीं ना कहीं वो बराबर है आपके 2 टाइम्स ऑफ डी बी सी के, क्योंकि ये जो आर्क डी सी है यहाँ पर एंगल सेंटर पे सबटेंड कर रहे हैं वो आपका डी ओ सी है, और आपके जो सर्कल के सर्कल, सर्कल के सरकमफ्रेंस में जो कर रहे हैं वो एंगल डी बी सी है। तो यहाँ पर डी ओ सी बराबर 2 टाइम्स ऑफ डी बी सी, तो एंगल डी बी सी का जो वैल्यू निकला वो 36 डिग्री निकला। ये भी चीज़ क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। एंगल डी बी सी का कितना वैल्यू निकला, ये जो एंगल निकला कितना निकला, 36 डिग्री, क्लियर है, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा angle D B C equal to 36 degree निकल गया। अब ध्यान दीजिएगा इन ट्रायंगल ओ डी सी में देखा जाए तो ओ डी और ओ सी बराबर है, ठीक है। और यहाँ पर ये जो एंगल आपका डी ओ सी है वो 72 डिग्री है, वो चीज़ क्लियर है, 72 डिग्री। अब ये साइड और ये साइड बराबर है यानी इक्वल रेडियाई है, तो ये एंगल और ये एंगल भी बराबर होगा। तो ये एंगल एक्स कंसीडर करते हैं, ये भी एंगल एक्स कंसीडर करते हैं, तो two x plus seventy two बराबर वन एट्टी, यानी एक्स बराबर कितना हो जाएगा one eighty, x plus x plus seventy two बराबर वन एट्टी, यानी टू एक्स बराबर one eighty minus seventy two यानी वन हंड्रेड एट। तो हर एक एंगल जो निकलेगा यहाँ पर वो 54 होगा, 54 डिग्री, यानी ये भी एंगल 54 और ये भी एंगल 54 डिग्री, ठीक। यानी पहला वाला जो निकला वो एंगल ओ डी सी बोलो या ए डी सी बोलो, कितना निकला 54 डिग्री, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा हमारे पास ये जो आर्क है ए सी, यहाँ पर ये वाला एंगल बना रहा है एंगल ए डी सी, और यही वाला आर्क यहाँ पर एंगल बना रहा है ए बी सी। अब ये 54 है, सेम सेगमेंट पर अगर एंगल बना रहा है तो ये भी 54 होगा, ये चीज़ 100% गारंटी है, यानी ये वाला थर्ड पार्ट भी क्लियर हो गया, ठीक है। अब ये वाला 54 है तो ये कितना होगा, ये वाला एंगल ये भी 54 होगा। अब ये कितना होगा, 108 हो गया, 108, 180 में 108 घटा देंगे, माफ़ कीजिएगा ये एंगल आपका 54 डिग्री नहीं है, ए बी सी पूरा कम एंगल आपका 54 है, ठीक है।
तो ये पूरा एंगल 54 है, ना कि ये केवल ए बी ओ, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। हम लिख देते हैं फिर से, ये पूरा है, ये पूरा 54 है। अब देखो ये वाला 54 है, अब देखो ए बी सी ई एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल है जिसके वर्टिसेस टच करें, यानी साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। ये पूरा एंगल ए बी सी कितना है, 54, तो ये एंगल कितना होगा, 180 में 54 घटाओ तो ये एंगल जो होगा वो होगा 126 डिग्री। क्लियर समझ में आ रहा है? ये पूरा एंगल कितना है, 54, तो ये एंगल 126 डिग्री, ठीक है, यानी एंगल ए सी भी वैल्यू निकल गया, ठीक है। अब हमको बी डी ए फाइंड करना है। ध्यान रहे एंगल बी ओ डी का जो वैल्यू है 60 डिग्री है, अगर ये एंगल आपका 60 डिग्री है तो ये एंगल कितना होगा, जाहिर सा बात है 120 डिग्री हो सकता है ये एंगल, नहीं ये 120 है, ये 60 है तो 120 होगा। अब ये एंगल अगर हमने एक्स कंसिडर किया, x two x plus one twenty बराबर वन एटी, यानी हर एक एंगल कितना होगा, ये एंगल भी 30 डिग्री होगा और ये एंगल भी आपका 30 होगा। ये खाली एंगल 30, ये पूरा 54 है, यानी ये एंगल आपका 30 है, ठीक है, ये पूरा आपका ये वाला एंगल 30 है, ये पूरा आपका 54 है, ठीक है। तो सिम अच्छा, हालांकि इस एंगल से आपको कोई मतलब नहीं है, एंगल कितना उससे मतलब नहीं है, ठीक है। ये एंगल हमने किसी तरह ये एंगल से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। ये पूरा एंगल तो 54 है ही, इस एंगल से अभी हमको कोई सॉल्यूशन से कोई मतलब कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इस एंगल से, ठीक है। इस एंगल को लिखने की जरूरत नहीं। ये एंगल 120 है, तो ये जो आर्क ए बी सेंटर पर कितना एंगल बना रहा है 120, तो यहाँ पर कितना बनाएगा, उसी का जस्ट हाफ बनाएगा, यानी बी डी ए कितना होगा 60 डिग्री। तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। Question number 10 is completed.